बहस, सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं अर्चना, आप देख रहे हैं prime tv. वक्त हो गया है स्पेशल खबर का। दिवाली के बाद यूपी में अचानक मौसम ने करवट ले ली। कई महीनों की गर्मी झेलने के बाद अब लोगों को ठंडी का एहसास होने लगा है। ग्रामीण इलाकों में तो ठंड ठीक ठाक पड़ने लगी, तो वहीं शहरी इलाकों में रात के समय हल्की ठंड का एहसास लोगों को हो रहा है। ऐसे में ठंड आगामी दिनों में और भी परेशान करने वाली है। देखिए इस कड़कड़ाती ठंड पे हमारे खास रिपोर्ट।
कई महीनों की गर्मी झेलने के बाद एक बार फिर हाड़ कपा देने वाली ठंड दस्तक देने जा रही है। इसकी तस्दीक पहले ही पेश होती दिखाई दे रही है। जी हां, दिवाली का त्योहार बीतते ही मौसम ने यू टर्न मार लिया है। अचानक हुए मौसम के इस बदलाव से लोगों को भी खासी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। जहां दोपहर में अभी भी लोगों को तेज धूप के थपेड़े पड़ रहे हैं, वहीं सुबह शाम की गुलाबी ठंड ठिठुरने पर मजबूर कर रही है। मौसम विभाग ने आने वाले दिनों में कहीं भी बारिश होने का अलर्ट जारी नहीं किया है। उधर मौसम के इस बदले बदले मिजाज से लोग बीमार हो रहे हैं। अब अगर न्यूनतम तापमान की बात करें तो अयोध्या, बरेली समेत कई जिलों में न्यूनतम तापमान 15 डिग्री सेल्सियस के आसपास पहुंच गया। वहीं सबसे कम न्यूनतम तापमान कानपुर शहर में दर्ज किया गया। कानपुर में 14.6 डिग्री सेल्सियस न्यूनतम तापमान रिकॉर्ड दर्ज हुआ है। मौसम विभाग की माने तो आज पूर्वी और पश्चिमी यूपी में मौसम शुष्क रहने वाला है। ऐसे ही 4, 5 और 6 नवंबर को भी मौसम साफ ही रहने वाला है। मौसम विभाग का कहना है कि 8 नवंबर तक प्रदेश के किसी भी हिस्से में बारिश नहीं होगी, मौसम बिल्कुल साफ रहेगा। हालांकि इस अवधि में तापमान जरूर बदलने वाला है, जिसकी शुरुआत हो गई है। यूपी के कई जिलों में तेजी से न्यूनतम तापमान गिर रहा है। कानपुर शहर में तो न्यूनतम तापमान सबसे कम 14.6 डिग्री सेल्सियस और अयोध्या में 15 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया है। इसके अलावा बरेली में 15.5 डिग्री सेल्सियस, फुर्सतगंज में 15.9 डिग्री सेल्सियस, नजीबाबाद में 15.8 डिग्री सेल्सियस, शाहजहांपुर में 16.6 डिग्री सेल्सियस, गाजीपुर में 16.5 डिग्री सेल्सियस और इटावा में 16.2 डिग्री सेल्सियस न्यूनतम तापमान दर्ज किया गया है। फिलहाल अब गर्मी झेलने के बाद लोगों को ठंड परेशान करने वाली है। देखना यह होगा कि आने वाले दिनों में ठंड की मार कैसे पड़ने वाली है। Output desk, Prime TV.
कड़कड़ाती ठंड अभी लोगों को और तड़पाएगी। देखिए आपने ये हमारी खास रिपोर्ट। बाकी ऐसी ही खबरों के लिए जुड़े रहे prime tv के साथ।